7 march english paper में english ki copy kaise likheं। अगर 7 मार्च को english ki copy आप ऐसे लिखोगे तो नंबरों की बारिश होगी और पूरे 80 नंबर लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं और 7 march english paper की आप तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको rajasthanboard कक्षा 10 english की जो कॉपी है, जो आपके 7 मार्च को जो आपका इंग्लिश का पेपर होने वाला है और उस इंग्लिश के पेपर में आपको कॉपी है वो कैसे लिखनी है। अगर जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, जो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने उन पॉइंट्स को फॉलो कर लिया तो english paper में 7 मार्च को आप पूरे 80 मार्क्स हैं वो फोड़ सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो बोर्ड टॉपर विद्यार्थी हैं वो उन पॉइंट्स को फॉलो करता है और एक बोर्ड टॉपर विद्यार्थी है वो किस प्रकार से कॉपी है वो board exam में लिखता है, तो वो पूरा स्ट्रेटेजी है वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है। अगर आपको पेपर में कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो उन क्वेश्चंस को आपको पेपर में कैसे अटेम्प्ट करना है, उन क्वेश्चंस को आपको पेपर में कैसे, कॉपी में कैसे लिखना है, तो वो भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। यानी कॉपी के अंदर आपको 7 मार्च इंग्लिश का जो पेपर है वो कॉपी में आपको कैसे लिखना है, कैसे आपको कॉपी लिखनी है, पहले आपको कौन से क्वेश्चंस करने हैं, तो पूरा जो पेपर है वो आपको कैसे लिखना है, तो इस वीडियो के अंदर पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो जैसा कि प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको जब आप एग्जाम देने जाओगे तब आपको एक पेपर दिया जाएगा और एक आपको बोर्ड की कॉपी दी जाएगी। ओके, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहला जो आपकी कॉपी मिलेगी आपको, उस कॉपी में जो फर्स्ट पेज मिलेगा आपको उसको सही से आपको फिल करना है। अगर आप उन उसमें किसी भी प्रकार की कोई गलती करेंगे तो आपका रिजल्ट है वो पेंडिंग में आ जाएगा, यानी आपका रिजल्ट है वो शो नहीं होगा। तो इसलिए आपको कॉपी का जो फर्स्ट पेज है वो आपको अच्छे से फिल करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको क्रम संख्या मिलेगी, यानी यहाँ पर कॉपी कोड मिलेगा आपको। ओके, और सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको लिख, लिखा हुआ मिलेगा कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर और माध्यमिक परीक्षा 2024। ओके, और परीक्षार्थी द्वारा स्वयं भरा जाना चाहिए, यानी ये जो फर्स्ट पेज है ये विद्यार्थी के द्वारा भरा जाना चाहिए। यानी इसमें आपको सबसे पहले आपका जो प्रवेश पत्र है, एडमिट कार्ड है, उसकी हेल्प से ही आपको फिल करना है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन मिलेगा आपको कैंडिडेट्स रोल नंबर, यानी एक तो आपको मिलेगा इन फिगर्स और एक आपको मिलेगा इन वर्ड्स में, यानी एक तो आपको अंकों में लिखना है, यानी आप अपने एडमिट कार्ड में देख सकेंगे कि आपका रोल नंबर क्या है, वो आपको यहाँ पर अंकों में फिल करना है। ओके, उसके बाद में वर्ड में लिखना है आपको, यानी शब्दों में लिखना है, और इंग्लिश में भी आपके रोल नंबर है वो आपको लिखने हैं। उसके बाद में हिंदी में भी आपके रोल नंबर लिखने हैं, यानी ये वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको रोल नंबर फिल करना है अंकों में, शब्दों में और आपके इंग्लिश में। उसके बाद में नेक्स्ट है आपके यहाँ पर जो नोट लिखा हुआ उसको आपको अच्छे से पढ़ना है कि परीक्षार्थी उपरोक्त के अतिरिक्त उत्तर पुस्तिका के अन्य किसी भाग में अपना नामांक नहीं लिखे, यानी इसके अलावा आपको किसी भी भाग में आपको अपना रोल नंबर नहीं लिखना है। इसके अलावा भी एक ऐसी जगह है जहां आपको अपना रोल नंबर, अपना नामांक लिखना है, तो कहां पर लिखना है वो भी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है। और उसके बाद में नेक्स्ट जो ऑप्शन मिलेगा वो आपको माध्यम का मिलेगा, मीडियम का आपको मिलेगा। अगर आप Hindi Medium के स्टूडेंट हैं तो इस कॉलम में आपको सही का चिन्ह लगाना है। अगर आप अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थी हैं, English Medium के विद्यार्थी हैं, तो आपको इस वाले बॉक्स में आपको ए, सही का चिन्ह लगाना है। उसके बाद में प्यारे बच्चों विषय, यानी 7 मार्च को आपके इंग्लिश का पेपर है तो यहाँ पर आपको इंग्लिश लिखना है, या आप हिंदी में अंग्रेजी भी लिख सकते हैं। उसके बाद में है परीक्षा का दिन, यानी 7 मार्च को आपके कौन सा वार है वो आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद में दिनांक लिखनी है 7, उसके बाद में 03 और 24। ओके, यानी पूरी डेट भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद में नोट लिखा हुआ फिर से, परीक्षार्थी के लिए आवश्यक निर्देश इस पृष्ठ के पिछले भाग पर उल्लेखित है, जिन्हें सावधानी पूर्वक पढ़ लें व पालना अवश्य करें। तो ये नोट आप देख सकते हैं। उसके बाद में कुछ निर्देश दे रखे हैं जो परीक्षक के निर्देश हैं, ये आपको नहीं पढ़ने हैं। ओके, जो टीचर आपकी, जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा उसके लिए ये आपके निर्देश दिए गए हैं। तो आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों, ये एक बोर्ड टॉपर विद्यार्थी की कॉपी है जिसने पूरे 80 में से 80 मार्क्स हैं वो अचीव किए हैं। आप भी कर सकते हैं अगर जो तरीका मैं आपको बता रहा हूं, जो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपने उन बोर्ड टॉपर पॉइंट्स को आपने फॉलो कर लिया तो इस बार 7 मार्च पेपर में आप तहलका मचा के आओगे। 7 मार्च पेपर में आप इंग्लिश के पेपर में पूरे 80 में से 80 मार्क्स हैं वो फोड़ कर आओगे। तो वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपका जो कॉपी मिलेगी उस कॉपी में अबाउट आपके 30 पेजेस होंगे। फर्स्ट के जो 10 पेज हैं, 5 पेज हैं, उनमें आपको वो क्वेश्चंस करने हैं, आपको वो क्वेश्चंस करने हैं जो आपको अच्छे से आ रहे हैं। अगर आपके एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा, स्टार्टिंग के जो पेज है अगर उनमें आपके फुल मार्क्स आ रहे हैं तो लास्ट के जो पेज हैं उन पर वो इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देगा, इसलिए आपके अच्छे मार्क्स हैं वो आपके आएंगे। तो प्यारे बच्चों कुछ बोनस अंक भी आपको मिलेंगे। हैंडराइटिंग है वो आपकी अच्छी होनी चाहिए, हैंडराइटिंग पर विशेष ध्यान देना है। और बोर्ड की कॉपी में आप दो प्रकार के पेन यूज कर सकते हैं, एक ब्लैक पेन यूज कर सकते हैं और एक ब्लू पेन यूज कर सकते हैं। ब्लैक पेन का कहाँ यूज करना है, ब्लू पेन का आपको कहाँ यूज करना है, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए ब्लैक पेन है वो आपको कहाँ यूज करना है प्यारे बच्चों, तो ब्लैक पेन है वो आप हेडिंग में यूज कर सकते हैं। और जो पेपर है उसमें आपको चार सेक्शन मिलेंगे, section A, section B, section C और सेक्शन डी। ये आप ब्लैक पेन से लिख सकते हैं। और आंसर है ये आप जो आंसर नाम लिखेंगे आप, जैसे आंसर फर्स्ट कर रहे हैं तो ये आंसर फर्स्ट है, ये आप किससे लिख सकते हैं, ब्लैक पेन से लिख सकते हैं। उसके बाद में जो आंसर आपको लिखना है वो आपको ब्लू पेन से लिखना है। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें इस बच्चे ने पूरे मार्क्स प्राप्त किए हैं। सेकंड में बी आएगा तो इसमें भी वन मार्क्स मिला है, यानी आप देख सकते हैं पूरे मार्क्स इस बच्चे को मिल रहे हैं। तो इसी प्रकार से आपको भी मिलेंगे, आपको भी प्यारे बच्चों ऐसे ही लिखना है। पूरी कॉपी है वो इस वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं। इसमें जो आंसर टू है यानी क्वेश्चन टू है, क्वेश्चन टू में आंसर फर्स्ट है जिसमें ए आएगा आपके, सेकंड में सी दे रखा है, थर्ड में आपके बी दे रखा है और उसके बाद में फोर्थ में सी दे रखा है, फिफ्थ में आपके ए दे रखा है, सिक्स्थ में आपके ए दे रखा है, उसके बाद में ये आपके नेक्स्ट है इसमें बी ऑप्शन दे रखा है। तो देखिए पूरे मार्क्स इस बच्चे को मिल रहे हैं, पूरे मार्क्स मिल रहे हैं। इसी प्रकार से मेरे प्यारे बच्चों आपको 7 मार्च को english ki copy लिखनी है, इसी प्रकार से आपको कॉपी को लिखना है। आपकी हैंडराइटिंग कुछ इस प्रकार की होनी चाहिए कि जो एग्जामिनर है वो आपकी कॉपी जांच कर रहा है तो उसको समझ में आना चाहिए, इतनी अच्छी राइटिंग आपकी होनी चाहिए। ये आपके सबसे बेस्ट हैंडराइटिंग है, जो कॉपी चेक करेगा उसको आपकी जो हैंडराइटिंग है, सामने वाले को जो आपकी हैंडराइटिंग है वो समझ में आनी चाहिए। उसके बाद में है आंसर सेवन, आंसर सेवन है, इसमें फर्स्ट ए ऑप्शन दे रखा है तो इसमें भी इस बच्चे ने पूरे मार्क्स प्राप्त किए हैं। उसके बाद में सेकंड है, इसमें बी ऑप्शन है इननेट, तो इसमें भी वन मार्क्स मिला है इसको। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड है जिसमें आंसर फर्स्ट है जिसमें बी ऑप्शन है और आंसर टू है इसमें ए ऑप्शन है, आंसर थर्ड है जिसमें सी ऑप्शन है और सी ऑप्शन में क्या दे रखा है आपको हैव बीन स्टडिंग, और आंसर फोर में आपके ए ऑप्शन है जिसमें टेक है। इसी प्रकार से आपको लिखना है, इसी प्रकार से आपको ग्रामर के क्वेश्चंस करने हैं, बुक के क्वेश्चंस करने हैं, पैराग्राफ हैं और लेटर हैं, ईमेल हैं, ये आपको कैसे करना है तो पूरा कॉपी आप देख सकते हैं। उसके बाद में आंसर 11 आप देख सकते हैं और जितने वर्ड्स में आपको दिया गया है, सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको यही ध्यान रखनी है कि जितने वर्ड में आपको आंसर पूछा है उतने ही शब्दों में, उतने ही वर्ड्स में आपको आंसर लिखना है। ओके, और उसके बाद में क्वेश्चन सिक्स दे रखा है आपके जिसमें आंसर फर्स्ट है, इसमें आंसर सेकंड है। तो जितने वर्ड्स में है आपके, जितना राइट आंसर है उतना ही आपको लिखना है, बढ़ा चढ़ाकर आपको नहीं लिखना है, क्योंकि ज़्यादा पेजेस भरने से आपके मार्क्स हैं वो नहीं आएंगे। जितना आंसर आपको पूछा है, जितने वर्ड्स में पूछा है, उतना ही आपको लिखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन है, ये आपके क्वेश्चन नंबर एट है, तो इसका सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, फुल मार्क्स इस बच्चे को दिए जा रहे हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नौ में आंसर फर्स्ट है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, आंसर सेकंड है, आंसर थर्ड है। इसी प्रकार से आपको 7 मार्च को english ki copy में लिखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टेन, इसका आंसर आप देख सकते हैं, बुक का क्वेश्चन है आपके, Lencho was a poor farmer, he sown his field with corn. तो आप देख सकते हैं बुक का क्वेश्चन दे रखा है, तो बुक वाला क्वेश्चन आपको कैसे अटेम्प्ट करना है एग्जाम में, और इस बच्चे ने फुल मार्क्स इसमें अचीव किए हैं, प्राप्त किए हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, ये भी आपके टू मार्क्स का है, तो टू मार्क्स इस बच्चे को मिले हैं, फुल मार्क्स इस बच्चे को दिए जा रहे हैं, फुल मार्क्स मिले हैं इस बच्चे को। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर बारह का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, दिसंबर वाला क्वेश्चन है आपके, टू मार्क्स इस बच्चे को इसमें भी मिले हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तेरह का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, इस बच्चे ने इस क्वेश्चन में भी टू मार्क्स अचीव किए हैं, प्राप्त किए हैं। और उसके बाद में देखिए नेक्स्ट आंसर आप देख सकते हैं, इसमें भी इस बच्चे ने टू मार्क्स पूरे प्राप्त किए हैं। इसी प्रकार से प्यारे बच्चों आपको लिखना है। इस बच्चे की हैंडराइटिंग है वो इतनी अच्छी नहीं है, ओके, फिर भी इस बच्चे ने पूरे अस्सी में से अस्सी मार्क्स प्राप्त किए हैं। तो इसलिए मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, हैंडराइटिंग सबसे अच्छी वो होती है कि जो आपके सामने वाला जो आपकी कॉपी जांच करेगा उसको आपको सम, आपकी हैंडराइटिंग समझ में आनी चाहिए, वो हैंडराइटिंग सबसे बेस्ट होती है। और ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इसमें आंसर फर्स्ट है, इसमें टू मार्क्स दिए जा रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह में जो आंसर सेकंड है, इसमें भी पूरे मार्क्स इस बच्चे को मिले हैं, ओके। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सोलह में आंसर फर्स्ट और सेकंड आप देख सकते हैं, दोनों का सॉल्यूशन देख सकते हैं, दोनों के मार्क्स देख सकते हैं, फुल मार्क्स मिल रहे हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सत्रह में भी दो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो दोनों में फुल मार्क्स यानी टू मार्क्स का क्वेश्चन है, टू टू मार्क्स इसमें इस क्वेश्चन में भी फुल मार्क्स मिले हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर अट्ठारह जिसमें फर्स्ट और सेकंड दोनों आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ये भी बुक का क्वेश्चन है, ये थ्री मार्क्स का है आपके, तो थ्री मार्क्स इस बच्चे को इस क्वेश्चन में भी मिले हैं। और क्वेश्चन नंबर बीस में भी आप देख सकते हैं कितना छोटा सॉल्यूशन है, जितने शब्दों में पूछा गया है उतना ही आपको लिखना है। इसमें भी थ्री मार्क्स इस बच्चे को मिले हैं, ओके, यानी बढ़ा चढ़ाकर आंसर आपको नहीं लिखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इसमें भी आप देख सकते हैं फुल मार्क्स इस बच्चे को दिए गए हैं। ये एक टॉपर विद्यार्थी की कॉपी है। इसी प्रकार से आपको लिखना है कॉपी के अंदर। अगर आप ऐसे लिखोगे कॉपी में 7 मार्च को english ki copy में, तो प्यारे बच्चों पूरे अस्सी मार्क्स आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे, ओके, यानी अस्सी मार्क्स आप फोड़ सकते हैं। उसके बाद में इस क्वेश्चन में भी थ्री मार्क्स इस बच्चे को मिले हैं।
उसके बाद में देखिए प्यारे बच्चों ईमेल आपको कैसे करना है, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है ईमेल वाला क्वेश्चन आप देख सकते हैं। ईमेल इस बच्चे ने इस प्रकार से लिखी है, इसी प्रकार से प्यारे बच्चों ईमेल आपको लिखना है। चार नंबर का ये ईमेल है, चार नंबर इस बच्चे को पूरे मिले हैं। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 24, ये है आपके हेयर एंड टोटोस, यानी एक स्टोरी है। स्टोरी आपको कैसे लिखनी है, अगर आप ऐसे स्टोरी लिखोगे तो फुल मार्क्स आपको मिलेंगे। चार मार्क्स की स्टोरी है, मॉरल भी लिखना है आपको, ओके। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 25 है, इसमें आप देख सकते हैं ये सेलिब्रेट माय बर्थडे, इस पर पैराग्राफ है तो पैराग्राफ भी आपको ऐसे ही लिखना है। इस बच्चे को भी फोर मार्क्स इस पैराग्राफ में मिले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे 80 में से 80 मार्क्स इस बच्चे को मिले हैं। कंप्लीट मार्क्स आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको लिखना है एंड या समाप्त लिख सकते हैं हिंदी में। और प्यारे बच्चों रोल नंबर यहाँ जो लास्ट में भी आपको रोल नंबर लिख के आना है। अब प्यारे बच्चों जो पेज आपके रिक्त रह गए हैं, ओके, जो पेज आपके शेष बच गए हैं जिनमें आपने कुछ नहीं लिखा है, खाली पेजेस हैं, उनमें आपको इस प्रकार से क्रॉस करके आना है। यानी जितने भी पेज आपके रह गए हैं, जितने भी आपके पेज बच गए हैं, खाली पेजेस हैं, उनमें आपको इस प्रकार से क्रॉस करके आना है। तो प्यारे बच्चों ये बोर्ड टॉपर विद्यार्थी की कॉपी थी और इसी प्रकार से आपको 7 मार्च english paper में english ki copy आपको ऐसे लिखनी है। अगर आप इस प्रकार से लिखोगे तो पूरे 80 में से 80 मार्क्स हैं वो आप 7 मार्च इंग्लिश के पेपर में फोड़ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।